तो दोस्तो भारत में 2022 की शुरुआत के साथ साथ कोरोना ने भी अपना आतंक मचाना शुरू कर दिया है आपको पताई होगा दोस्तो कि आज भारत में 1,17,000 से जादा केसे साए हैं कोरोना के तो दोस्तो ऐसे में मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि आप लोग जितना हो सके खुद को सेफ रखे अपने परिवार को सेफ रखे और अब तक अगर वेक्सिन ने लिया है तो वेक्सिन शरूर लगबाई है दोस्तो क्यूंकि वेक्सिन आपको सिरियस होने से तो दोस्तों CID में किसको फ़ा है करोना? क्या CID का कोई एक्टर करोना के चपेट में आ चुका है? क्या है इसके पिछे की असली राज? क्या सच में CID के एक्टर्स जो हैं वो करोना के चपेट में धिरे धिरे आ रहे हैं? सब कुछ आपको बताऊँगा इस वीडियो में तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीचे और अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए और नीचे कॉमेंट बॉक्स में दाया या फिर अभिचीत लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करिए और अपना प्यार दिखाईए तो दोस्तों CID मे किसी इंस्पेक्टर को कोरोना होगा और आपको बताया जाएगा कि कोरोना के टाइम पे आपको क्या-क्या साब्धान या बरत ने पड़ सकती है तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये काफी अच्छा इनिशेटिव है क्योंकि आज भी कई सारे लोग जो है वो वेक्सिन उनको नह एंग